लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और रेल आइटिन को प्रेस करें अब गोड़ा पसंद कर लो तुमने का था तो अपनी साल गड़ा करीद दोगे अब तर लो भाइचला अब दो अब सब्सक्राइब करने तुम्हें अब पसंद करें बच्ची बच्ची तुम्हारे यहां का सिस्टम को मेरी समझ में नहीं आता तुम जनमश्टमी को पाइदा हुए तो नाम रख दिया किशन बच्ची पूर्माशी को पाइदा हुए तो नाम रख दिया पूनम अब यह बतलाओ बच्ची की साल का दिन जो घोड़ा खरीद रहे हो इसका नाम का रखो गया है तुमारी ज्यादा बोलने के आदस नहीं करते हैं बात बहुत लंबी करते हुए बता तुमें कौन से घोड़ा पसंद है बोलो बोलो बच्ची की पसंद तुमसे ज्यादा अच्छी है इसने सबसे बेतरीन खोड़ा पसंद किया है टी पोलो द्रह लाओ को ड किरती अच्छी हूं अच्छाald है ठीक है ठीक है आचला शब्बाब सास अब रहना और एक राउन लगागे लिया बच्ची को जा अच्छा डड़ी अच्छा डड़ी डड़ी बच्छा अच्छा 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 तरण ना अच्छा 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 व कर दो सब्सक्राइब बड़ा होना लगशाइब अरे सार भी बड़ा गजब तो है तीर की तरह लेकर गया गोड़ा तीर की तरह रगू यह तुम्हारी तरह हमारे गुलों की देख भाल करता है नहीं सरकार यह पढ़ता है अच्छा अच्छा आज इसकी सारी पढ़ाई लिखाई की जिम्मेदारी ह तरह पर किया है तो पिती आरामी की बचने के कुषी में एक महने तक गरीबों को खाना खिलाए जाए और आसपास के तमाम अनाथ आलाय और अफ़ातालों में एक एक हजार का चेक बिजवा दिया जाए अरे हां और हमारे सभी काम करने वालों को कपड़े और मिठाईयां ब इधर है चलि राइडिंग करेंगे पागलों को यह क्या रानी मा देखेंगे तुमारे मीं उस दिन तो मरते मरते बच्छी हो तुम गरे पर बैठना का आओ गया और पिर तू जहें सपने बच्छाने वाला ना बबा मुझे तो डल लगता है फिर मैं अक्यले जाती हूँ बाल बाल करेंगे तो मुझे पर बाल कि उसे कि अरी में बाल कि टो ड्मार में प्रूपलों छूफलों जाती है कि लुट इसे युट कि लुट कि लुट कि लुट कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 हु क्या देवाला अपन दे दिया हूँ जियो माहिया मेरा मन ले लिया तुने साथिया मेरा मन ले लिया मेहके मेहके गुजरे गिंबरे बहकी बहकी कचती है राते तुना मेहके मेहके गुजरे गिंबरे बहकी बहकी कचती है राते तेरी तिराब कुछ भी न सूथे दिल दखे बस तेरी हिबाते तुना मेले तो जग लागे तुना सुना रे माहिया मेरा मन ले लिया तुने साथिया मेरा मन ले लिया लुजरे तुना सुना रे साया भी तेरा छूले मुझे तो आँख शरम से जुक जुक जाए साया भी तेरा छूले मुझे तो आँख शरम से जुक जुक जाए पैसे धर के दिली दिवाना साथ सहने से जुक जुक जाए दिली का लाया जाने तुना तुना रे मही अमरा मनने गिया तुने साथ अमरा मनने गिया तु सावा तेरी या तिर्खला में तेरी लदन में उलती जाए हर तु सावा तेरी तर्खला में तेरी लदन में उलती जाए हर तर्खल तेरी तर्खाए ते तेरे तेसे दिले के आ तुझे में सबा के जाओ मेरा जु छोना छोना रे माहिया मेरा मनने लिया मूने साथिया मेरा मनने लिया अकियों की रस्ते मन में सबा के ये क्या भिवाना तम दे दिया है हर दिले लिए अधियों माहिया मनने लिया तुझे मेरा मनने लिया तुझे मेरा मनने लिया हुआ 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 है हलो आंकर हलो बिटिया कैसी हो आप कहा जा रहे है बैया गूम बिरके तुम्हारे ही आने वाला था ये कौन ये चंदर है चंदर यादा बच्पन ने इसने तुम्हारी जान बचाई थी बहुत अच्छा राइडर अब ये आपने इसकी राइडिंग देखी कहा है देखो बीटिया राइडिंग तो अनारी देखते हैं आप तो बैठने के स्टाईल जो समझ जाते हैं सुनो बार्खुदा क्या कर रहा हूँ आचकल पहरा हूँ पढ़ रहा हूँ तो ऐसा करो पढ़ लिख लो और उसके बाद मेरे स्टट फार्म में आजा मुझे अपने घुरों के लिए एक अच्छी आद्मी की जरूरत है नहीं अंकल बड़ी मुश्किल से तो इस एस्टबल से बार निकाला है जो इसके बुजर्ग हमारे गुरों की देखबाल किया करती थी आप इसे फिर वापिस ले जाना चाहते हैं बेटिया I'm sorry, very sorry मुझे नहीं मालूम था कि तुमने इसके लिए कुछ होर सोच रखा है ये बतलाव तुम आई डैडी घर पे है ओके, have a nice time कितना अच्छा गा रहा है कौन है अंकर? बेटे, ये एक उदास बंजारा है जो अपने दिल में गमों का भोज लिये हुए बस यही गाना गाता रहता है लोग कहते हैं इस गाने की पीशे कुछ कहानी है I don't know चले चंदर, हम इसे मिलने चलते हैं कितना इस बत्राइब, हम इसे मिलने चलते हैं कितना इसे मिलने चलते हैं आओ, बैठो ये गाना आप का रहे थे? हाँ तो गई ही न? गाना मेरी तलहाई के सुर्बान है मैं अपना दिल बहलाने के लिए गाता हूँ किसी दिन आप हमारे घर आए लेड़ी आपसे मिलके बहुत खुश होंगे किसकी बेटी हो? ठाकर किशिन सेंग हाँ, बहुत बढ़ा अपनी है ये कौन है? ये चंदर है क्या देख रहे हैं बाबा? बेली जब तू प्यार करने वालों को देखता है बहुत खुश होता है बाबा अब हमारे घर कब आएंगे? आउंगा, जरूर आउंगा जब तुभारी शादी होगी तब आउंगा असीदी कॉलेज से घर आजाना कुछ मेहमान आने वाले है अच्छे मामी तुझे कॉलेज साने में देख क्यों हो जाती है? कॉलेज तो चार बज़े बंद हो जाता है न? एक दो काम हो तो बताओ मामी कॉलेज के बाद किताबों के लिए लाइडरी जाती हूँ फिर कभी सोशल वर्स अस्टेशन की मीटिंग होती है कभी तुमाटिक क्लब की मीटिंग होती है मागर आज में सब काम छोड़के सीधे घर आजाओंगी ओकी मामी अच्छे ये श्री रामनाच जी है इलवाज उनिवर्स्टी के मेरे खास दोष वो मेरे बेडरूम में क्रिकेट टीम की फोटोग्राफ है ना उसने एक पत्री सी चीज है ये वो ही है बैठो नो मेटि नहीं अंटि कॉलिश का वक्त हो गया है जाओ बेडी आजाओ बेटे बैए अंटि भाई ठाकोष तुम्हारी बच्ची तो बहुत पहरी निकली मुझे तो सूखी चीज याद है जो भावी की गोदियों पड़ी-पड़ी हमेशा रोया करते अरे भाई अब तो हम रोयेंगे इसकी जाने के बाद बावजी इस देश की हालत दिन पर दिन पत्ली होती जा रही है क्योभी क्या हो गया जो भी कुरसी पर बैठता है गोन लगाखर बैठता मेरा मतलब देश प्रेम सुगर कर कुरसी प्रेम रह गया है अब देखियो न धो भी बटन खाते है निता देश का भविष्ट, बहन भाई का सर खाती है, लेकिन यह नहीं देखती, कमीज में बटन लगा है या नहीं? मा ने का था बटन मैं टाग दूंगी, लो तुम यह एचाईपी हो, मैं अभी बटन टाग चलाती हूँ पावजी, यह हाई सुल कर देना, तैसे शॉटन टापिंग कोट कराती हूँ नहीं, मुझे सुदा से नौकरी नहीं करवाने हूँ अरे माईय क्या, पूजा भगवान की कर रही हो, काने में लगे हूँ जा ले चंदर, आरे गिरजा तू, आ ना, कल मेरा लाइसेंस मिल गया अचाई से जी, शेर जाके टेक्सी चला रहा हूँ अच्छा, यह तो बड़ी खुशी की बात है, टेक्सी में बहुत पैसा है, और आजकल तो बैंक से लोन भी मिल जाता है तो साल दो साल में टेक्सी अपनी हो जाएगी, और पांच होंग यह घी में होंगी तुम भी कहां यार पड़ाई लिखाई के चक्कर में पड़गा हो, और फिर कॉलेज के प्रोफेसर को साड़े चार सो रुपे मिलता है इतना ता हम टेक्सी वाले हफ्ते बर में कमा लेते हैं हाँ भाई तुमें क्यों फिक्र होगी पैसे कमाने की तुम तो सोने की चुड़े पनाख लगाई हो, अवेली की तरफ ताक लगाई बठे हो किर्चा, अगर फिर कभी ऐसी बात मुझ से निकाली तो बख किसी पेट के अंदर कर दूगा, समझा अरे अरे भाईया, यह क्या कर रहा हो ख्याल रहे मैं शाम को इंतिजार करूँगा यह कुट आम है आने का, सारे नोट यहीं बच चुके हैं कॉलेज के पहुंचेंगे अरे मेरे एक क्लास में आट साल फेल होने से तुमको तकलीफ क्या होती है तकलीफ तो उस दिन होगी जिस दिन में पास होकर कॉलेज छोड़कर चला जाओंगा तुमको खिलाएगा कौन पिलाएगा कौन अरे मेरे खांदान में कोई दस साल से पहले एक क्लास में पास ही नहीं हुआ कमाल से मुझे कमाल की वास याद आई मेरे पास कमाल अंधेरी का लिखा हुआ नाटक है रजिया सुल्तान अरे रजिया तो मेरे घर के बाजू में रहती है कमाल की लड़की है मैं तिन साल से उसको लाइन मारता हूँ लेकिन वो लड़की है के मेरी तरफ दज़र उठाकर देखती तक नहीं मैं जब जब भी उसकी तरफ देखता हूँ तो उसका बात मेरे को लाइन मेरे मतलब मेरे को देखता है अबे गोचू, मैं उस रजिया की बात कर रहा हूँ जिसका जिकर हुमारे जुगराविये में है रजिया सुल्तान सुल्तान तो मेरे घर में मेरे दादा जी की मालिस करने रोज आया करता था मैं रजिया को लाइन मारता था, रजिया सुल्तान को लाइन मारती जी, सुल्तान एक दिन मालिस करने नहीं आया, दूसरे दिन पता चला, रजिया सुल्तान को लेकर भाग गई, हो गया ने रजिया सुल्तान, तुम नहीं सुदर होगे, अबे मैं रजिया सुल्तान ड्रामे क अब है उसको जोच्छों है is इसको सब्सक्राइब कर गारे क्मे स्दक आपरिंग्यू को और है ओन ऄ 11 अब है मैं मेपलरी श्ienne लिक कर भाएं संतरी में हिरो तो माय में में, نہیں में, मैं हिरो इनके फगर हिरो अच्छा नहीं लगूंगा upwards में एक लड़की है यह जोडा है पूनम चंदर, आ... पूनम चंदर मुझे और किसीओ भाईë, खराबिनाधों में है चंदबु पैता है और चंदर किसी से अपनी । यार एक बात मेरी समझ में नहीं आती कि दूसरों के तुक्रों पर पनने में क्या मज़ा आता है मिस्टर विनोर फिर कभी ऐसी बत्तमीजी की तो तो तुम क्या तो लोगी तुम लोप लोगी भाई सोचलिजम के खिलाब तो हम नहीं हैं लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि सारी की सारी महरवानिया एक ही कहिसे ना है भाई इस कॉलिज के अंदर और भी तो घरीब लोग है घरीब तो तुम वाकई हो विनोर तो तुम्हारे पास बोलने तकि तमीज नहीं तो मैं नहीं मालूम के लड़कियों के साथ कैसे बात चीत की जाती है अब मैं साइस के लॉंडर के मूँ क्या लगो मेरे पता साइस जरूर है लेकिन अपना पसी ना बेशते है तुम्हारे पता की तब चावल में कंकर और दवाओं के जगत से हमी बेशते है हमी पतार लोग है ओ आप इज़रदार लोग है हमी पतार लोग है मुझे अपने कॉलेज में इस किसम की बाते बिल्कुल पसंद नहीं लड़ना ही है तो छूचाथ चोरी सामर दायक्ता के खिलाब लड़ो ताकि मैं फक्रम मैसुस कर सकूं के तुम दोलो मेरे कॉलेज के स्टुडेंट हो यू मैं गोना विनो तुम तो मेरे कॉलेज के सबसे ब्रिलियंट स्टुडेंट हो इतना भी नहीं समझते हैं अगर विनोद को कॉलेज से निकाल दिया जाए तो भी वो जिन्दगी वर आश कर सकता है उसके पास लुटाने के लिए अपने बाप के करोडों रूपे हैं और तुम्हारे पास सिवाए नेक नामी के और क्या है जानते हो इस हरकत पर तुम्हें कॉलेज से रेस्टिकेट किया जा सकता था आगे से ध्यान रखना जाओ जानते हैं तो एंचेहाँ जाओ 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 पढ़ाई छोड़ाएं? पढ़ाई छोड़ाएं? क्यों? मेरो ठीके तो कहता है आखर कब तक मैं दूसरों कर तुकड़ा उपर पलता रहोंगा कब तक तुम मेरी कीस बरती रहोंगे? तुम पागल तुने होगे जो ऐसी बाते कर रहे हो क्या प्रिंसिपल ने कुछ कहा? पता ना? कोई नहीं बात नहीं वहीं बात जो मैं बरसां से सुनता आ रहा हूँ क्या? यह है कि मैं गरीब हूँ ठागुर साब की महरबानी उचे ओस चाट कर ची रहा हूँ भगवान ने मेरे ले कोई नहीं तक्तिर नहीं लिखे वहीं मेरे पुर्खों की पुरानी लाहू लुहान तक्तिर मेरे माते पर ठोप दी इसका मतलब है मेरा कोई अर्थी नहीं मेरे होने नहोने से कुछ खरकी नहीं पड़ता तुम्हारी पुरकों में से किसे ही सवेली की किसी पूनुम का प्यार मिला था तुम्हें तक्तिर पढ़ना आता ही नहीं आओ, मैं बताऊंगी तुम्हें पढ़के तुम्हारी तक्तिर यह क्या कर रहा है? प्यार? मुझे अच्छा नहीं लगता क्या पहली बार है ऐसा वाला प्यार शादी के बाद ही अच्छा लगता है क्या बात कर रही यार तु क्या पंडित भगवान से बढ़ा हो गया अरे भगवान के सामने जब कस्म खाई है तो फिर क्या है सुधा मा बुलारी है मैं जाती है फिर कब मिलोगी सुधा पता नहीं है लगगी कहा गूमती रहती है सारा दिन क्या है मा यह क्या अर यह तरी उमरे सारा दिन भटक तरह ने की जा चंदर को बुला ला ठाकुर सा अब राद देख रहे है आपने मुझे बिलाया ठाकुर सा हाँ चंदर एक बात है कि तुम दो-तर दिन कॉलेज मत जाओ क्यों यहां एक जरूरी मुकर्दमे की तारीशने चल रही है इसलिए मैं तो जानी सकता और बहां जंगलों का ठेकर देना बहुत जरूरी है इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम चले जाओ जैसा आपके एक जरू तो ऐसे करो के तुम कल ही चले जाओ जयां जी नहीं बोलो तेडी देखो यह भाग रहा है मेरे कॉलिज में ऐसी कॉंपटीशन है और इसने बोला था मैं लिख दूँगा ते दिन उसे टाल रहा है टेडी देखो कल लास्टे है अगर मेरे ऐसे नहीं पहुंचा तो मेरी बड़ी इंसल्ट हो जाएगी न लेकिन बेटे इसके जाना बहुत जरूरी है और रही ऐसे की बात अवल तो तुम्हें खुद लिखना चाहिए अगर तुम नहीं लिख सकते ही तो नवर्माइन हम लिख देंगे आप लिख देंगे क्योजी हम ने लिख सकते हैं सोशो पनिटिकल बैंकर अपसी अफ ह що इसे आप लिख देंगे जिंदीगी में सवा दो फिलमे तो देखी हैं सवा दो कहा मतलब पंदनी और सुजाता, ये तो ही दो, और एक किसी फिल्म का ट्रेलर देखा था, और चले है ऐसे लिखने, और वो भी सोशो पोलिटिकल बैंकरपसी अफ हिंदी सिनेमा पी नवरिना, ये ऐसे लिखना हमारे बसका रोगने ऐसे मैं लिखतूंगा लेकिन तुम्हे तो कल जाना है आँ मा, आजी रात को जाने की तग्यारी करो जी, जी हाँ पैठी मने सवा दो पिक्चरे देखी, नौठी गर्ल्स ओना ओना ये क्या पागलपन था अगर ठाकुर साब उश्चा हो जाता तो तुम ठाकुर साब और जंगल की ठेकेदर की बारे में सोचते रो तैड़ी को शक होता है तो हो जाने दो और फिर एक नहीं दिन तो उन्हें पता चलना ही है न ये पिवानों की तरह बातें मत करो क्यों न करूं कुछ तो होते हैं मुहबबत में जुनू के आसा कुछ लोग भी दिवाना बना देते ही तुम नहीं समझ्ज़ूगे ये बातें क्योंकि यी मुहबबद की बाते हैं. और महबद तुम्हें दिखाई हैं नहीं देती, क्योंकि तुम्हारी मारी आंग्षों पे डाड़ी के नमक की पक्टी बन दी है 정확 पुनाम, तुम क्यों नहीं समझ़ते हैं IVEP मैं तुम्हारे बगएर नहीं रह सकती महबबत के सिवा जिंदगी में और भी कई काम है पुनम, ठाकुर सहाब के किसी भी बात को में इंकार नहीं कर सकता चाहे वो बात हमें जुदा ही क्यों न कर दे या तुम जरा सी बात को इतना बढ़ा क्यों रही हो मेरी बात का जवाब दोशंदर तैरी की बात मानोगे या मेरी समझ के पुनम कौन है? अरे बाबा, कौन है? महु हसीना खोल दरुवाजा दिल का आ गया दीवाना तेरा कब से खड़ा हूँ तेरे दर पे ओ जनब लेले दिल नजराना मेरा कर दोल कर दोल कर दोल जिला रैटिल तैने बाफ़ा पार च्र्ची मेदक व्यूप ऐखे मिलाई कि इस Minister मेदक की DR. हृ आखे मिलाएव जिस दूने सतान्म आखे मिलाए जिससे दूने सतान्म एयो निद्र के दिलर श कतनर्व वो दीवाना तेरे प्यार में होया था, किस्पते पेख चला आया मैं हूँ हसीना खोर घरवाजा दिल का, आ गया दीवाना तेरा कब से खड़ा हूँ तेरे दर पे ओ जानम, लेले दिल, नजराना मेरा जिल जए खडिलक आया, किस्पते गामा बंभर आया धांजि f फिल एत्राल जाओ में शव्पा ड़ोर आओ कर चा भाज बामा बामाम पराज भाले आया तThree बात ये क्या है मुझे तरताती क्यूं है चहरा दिखा के मुझे जुप जाती क्यूं है बात ये क्या है मुझे तरताती क्यूं है चहरा दिखा के मुझे जुप जाती क्यूं है जान ले ले तेरी शडारद संधिन दूना सता कौँ है मैं हूँ हशीना खो दर्वाजा दिल का आगया दीवाना तेरा कब देखड़ा हूँ तेरे दर्पे ओ जानम लेले दिल नजराना मेरा हाई रहा हाई मुझे पागल बनाए संग हवा के तेरी खुश्बूचो आए रुत हती है हम तुम जवा है पाथ मेरे आभिचा मैं हूँ हशीना खोल कर वाजा दिल का आगया दीवाना तेरा सबसे खड़ा हूँ तेरे दर्पे ओ जानम लेले दिल नजराना मेरा हम जवा दिल कर दो दो खड़ा हूँ तेरे दिल कर दो आट हम जवा मेरे दोल कर दोल कर दोल कर दोल कर दोल यही सुदा, इतनी गुम्सम क्यों हो? क्या बात है? कुछ पताओ तु सही? क्या किसी को कुछ पता चलिगा? अब यह बात जादा देर तक नहीं छुप सकती, तुम उससे ब्या कर लो, गेचा? क्या? अरे ब्या करने के लिए तु सारी जिंदगी पड़ी है, पहले जिंदगी के मज़े तो ले लो नहीं, क्या बात है सुदा? अब मैं तुमको क्या बताओं? कि मैं... यह मैं मैं क्या लगा रखी है? मैं, मैं मा बने हैं हाँ गिर्जा? नहीं? आए एसे नहीं हो सकता तु जूट बोले लो नहीं गिर्जा, मैं जूट नहीं बोल ली हूं, गिर्जा यह सची वह तुमकरि चाल है मुझ से मुझ से शादी करनी तेको मेरे तुम से और तुम्हारे बच्चे से कोई वास्ता नहीं समझी? गिर्जा एकाला बुलेगे, दूस क्योदा मरी खल्म ही? जोर दो, जोर दो मुझे बना दो मुझे जोर जोर दो, मैं जोर दोर तुदा, इदर दो, इदर दो जोर दो, आप, आप क्यों बचा लिया मुझे? क्यों बचा लिया? क्यों बचा लिया? किसी मासूम दड़की को आत्मात्या पर मजूर करके भागना जिन्दगी का सही रास्ता नहीं, गरिजर आत्मात्या? हाँ अगर मैं वक्त पर ना पहुंच जाता तो बचारी दर्या में गूत कर जान दे दीती और तुम भाकुर साह मुझे माफ करती जे मैं माफ करने वाला कौन होता? तुम्हारे पाप का प्राश्टी जिसी में है कि तुम उसके साथ चाजी कर लो और एक शरीफ आदी तना जंदी बसर करो जो प्राश्टी तना जंदी प्राश्टी जञ दूश्टी जिया प्राश्टी तना प्राश्टी जिसी तना चलाश्रा थेपिए माफ माई यह सब क्या है? यह ब्या कैसे होगा चुप्चाप? वो कहा है? अंदर है. शहर जाने की तैयारी कर रही है. शहर? ठाको साथ में बहज में गिर्जा को टेक्सी दी है. यह तु.. सुधा.. लगता है तुम उसे बना मिले ही जाने वाजी थी वही माना कि अब तेरा घर वही है. लेकिन हम भी दे तेरे कुछ लगते है. भाईया मुझे माफ कर दू. प्यार की भी एक सिमा होती है पगली. उसकी भी एक लक्समना रिखा होती है. इसे क्या समझा रहे हो बेचे? हवेली जाकर ठाकर साथ के पैर पड़ों. अगर वो नहोते तो इसने तो हमारी ना की कदवा दीची. अगर वो नहीं कुछ भी आप दू. अरे, चंदर, यह क्या कर रहा है? ठाकर साथ, आपने मेरे वो मेरे घरवालों के लिए कुछ पिकिया. वह भाउत था. अगर मेरे सर काटा जाए तो खून नहीं. आपका नमक बहेड़ा. क्या पागले देशी बाते कर रहे हो? सुदा की शारी करवा कर रहा है. अरे, पगले. माने जो कुछ किया, मुझे वही तो करना चाहिए था. और फिर, सुदा मेरे बच्ची की सवान है. वो तो ठीक है. लेकर आप नमपर बहुत बहुत कर रहे हो. अरे, क्या फाल्तू बाते कर रहे हो? चुनो, जाओ जाओ. चुनो यहांसे. जाओ. जाओ जाओ. अरे, चंदर, तुम कब आए बेटा? अवे भी आया, रानिमा. रानिमा, आपने जो अंपर अहसान किया है, उसे मैं कभी नहीं बूल सकता. इसमें अहसान की क्या बात है बेटा? हमारे ले तो जैसे पुनम, वैसे ही सुधा. अरे, पुनम मिली? नहीं. आज इसका जनम दिन है? पता नहीं पगली कहा चलीगी? जनम दिन? आखिर निगाह डाले कोई किस हसीन पर? एक चांद आसमा पर है, एक जमीन पर? अगर सुन लेगी ये दुनिया हमीं बदनाम कर देगी जरा पढ़ना मेरे दिल की किताब आहिस्ता आहिस्ता महबत रंग लाएगी जनम आहिस्ता आहिस्ता के जैसे रंग लाती है शराप आहिस्ता आहिस्ता महबत रंग लाएगी आहिस्ता शराप अबी तो तुम भीज़कते हो के जाते जाते जाएगा लिजाब हाहिस्टा, हाहिस्टा हिजाब बनार से हाता है मेरी वोगता है गरों से कोई ही बात बनती है गला हाहिस्टा, हाहिस्टा महबत रंग लाएंगी हाहिस्टा हाहिस्टा अबी कम दिन हो, क्या जाना महबत किसको कहते हैं अबी कम दिन हो, क्या जाना महबत किसको कहते हैं बहारे तुम पे लाएंगी शब आहिस्टा, आहिस्टा आहिस्ता महारी आच्युकी हम पर गुरुरत दाह बाकी है तुहारे च्यार चादू की सवा आहिस्ता आहिस्ता मुहबत धंग लाहे दिन जना आहिस्ता आहिस्ता के जैसे धंग लाती है शरा आहिस्ता आहिस्ता कर दो कर दो जब अपर आहिस्ता कर दाहिस्ता कर दे दंग मैंने रासा निकाल लिए या कॉल्ज का इनुमिल फंक्शन होने वाला है तो तु उसमें देखना क्या ड्रामा होता है? ड्रामा? ड्रामा अब हम आपको सैक्डो बरस पहले की दिल्ली ले चलते हैं जमाना रजिया सुल्तान का है जो दारोगाय अस्तवल अमीर याकूत हबशी पे आशिक हो गई थी सरहन का गवर्नर और रजिया का तलबगार दिल्ली में मौजूद है रजिया अमीर याकूत से मिलने आती है वक्त है गई रात का याकूत रबाब पर अपने वतन की कोई धुन बजा रहा है वतन की यादगार के तौर पर उसके पास यही नगवा रह गया है जो उसे हप्ष की पुरसरार पहाड़ियों, वादियों और एकिस्तान में ले जाता है जहां उसका बच्पन गुजरा था कि पिछले दर्वाजे पे दस्तत होती है चांद पर बादल अच्छा लगता है मलकाया लिया मगर इस चांद पर नहीं वफा की तारीख महबद करने वालों ने हमेशे अपने खुने दिल से लखी हमलकाया लिया पर चांद को यूँ जमीन पर नहीं उतना चाहिए चांद तो आसमान पर ही अच्छा लगता है जमीन से दूर और जमीन बेबस मजबूर जमीन कत्रा कत्रा चांद नीपी कर जिन्दा रहती है और यही जमीन की तखदीर है और यही चांद की मजबूरी दिल्ली की मलिका को एक गुलाम के पास यूँ नहीं आना चाहिए था ये तो तुम्हें हमारे लिए अपने दिल का दर्वाजा खोलने से पहले सोचना चाहिए था याकूर हम अपनी परिशानिया लेकर कहा जाएं अल्तुनिय दिल्ली में हैं उम्राई सल्तना चाहते हैं कि उसे हमारी शादी हो जाए हमारी मुहपत का अंजाम क्या होगा याकूर शायद वही ये तमाम मुहपत करने वालों का होताया है मलका यालिया याखूद अल्तुनिय या उसकी तल्वार के लोहिस से नहीं ड़ता याखूद तर्वारियों के सालिशों से भी नहीं ड़ता याखूद अल्ला के लिक्षिवी तक्दीर से भी नहीं ड़ता याखूद डरता है तो सिर्फ आपकी बदनामी से आज जहानी सुल्तान अलतमश की उन महरबानियों से यह ने गुलान याखूत को अमेज याखूत बना दिया अगर आपकी बद्नानी का ख्याल ना होता तो खुदा कसम दिल्ली के तख्त पर अपने हंजर की नोक से अपने प्यार की तारी खिलिक देता आखे बता रही है कि तुम जाग रहे हैं फिर दर्वाजा खुलने में इतनी देरी क्यों हम जवाब चाहते हैं अमीरे सरहन को शायद मालूम नहीं यह दिल्ली है और दिल्ली के दर्वाजा किसी कहुकिन से नहीं खुला करते हैं वो प्यार से खुलते हैं या फिर ठोके से अपनी जबान को अपनी जबान को लगाम दे याकूट जिंदगी अस्तबल में गुजारी है लगाम देना तो अच्छी तरह याद होगा मुझ और खोड़ों को काबू करना भी नहीं बुला हूँ अपने हकिकत याद नहीं रही हप्शी गुलाम मेरी हकिकत मेरी मयान में है अमीर सरहन्दट। अगर तुम मलकाई मौसमा के मिहमान न होते तो खासम नमा के दर्वारे तिली की तुम्हारी हाकिकत तुम्हारे खून में तरापती न दराती या कुट मैं तुम्हारी खानु देर कर रख दुना अबे बनोद ये को ते जालाग बोल रहा है कमाल है कमाल साहब ये क्या बोल रहा है अपसूद अमेरे सरंद को आज तक इसने तहजीर नहीं सिखाई इनकी सबान पादारी लखों से आलग दाए बक्वास बंकर रजिया का है का है रजिया या खूद के सामने मलकायालिया का नाम एक राम सिलिया जाता है ओ तेरी तो ऐसी कम तैसी हरामजाद है अपे विनोद वहीं बोल जो लिखा रहा है नहीं तो पबलिकम सब की ऐसी की तैसी कर देगी ओ यू शट अप तो इस लाइग नहीं कि हम तुछ पर अपनी दलवार खीचे है घोडों में पल का जवान हुए है ना तो सिर्फ कोडों की जबान समझ में आएगी तुमको अब बढ़ो जुलाना नहीं ये रजिया जुल्तान का ग्रामा है कोई हंत्रवादी का पेड़ा नहीं अब बढ़ो गरो अब फिर्फ का जुल्तान की दूलाएगी अब बढ़ो अब बढ़ो अब बढ़ो यूशजड़प भिच्च ओनाम छड़ दो मुछे प्लीज तुम मशा बनने सुपहदाने इस बस दबान के लिए तुमकेला ही काफियों लेकि मैंने चाहता है कि नोल्डे खराब हूँ तुहेर विदी आनियुल्डे ट्रामे में भी ये नीच पर्सनल खड़ो पे उतर आया मैंसे समय नहीं छोड़ूंगी तुमारे हाथ से तुम्हें जहर भी पी सकता हूँ विनोद मैं तुम्हें पहले भी कई बार वार्निंग दे चुका हूँ लेकिन तुम अपनी हरकतों से बाज नहीं आते आज तुम्हें हमारे कॉलेज की इजट ठाक में मिला दी है इसकी तुम्हें सजा मिलेगी अरे आश्टा कर अरे यह क्या हुआ कुछ नहीं डाइड वो वेज़ी थोड़ा ड्रामे में लग गई है ड्रामे में वो कैसे वो क्या हुआ डाइड वह रोएं थी ना उसको मानना नहीं आ रहा था तो मैंने उसे का घबराओ मत सचमिश मार जो कुछ नहीं थोड़ी सी लगी है डाइड अज़ियु करनान नहीं या है तो क्या सचमिश कटुव धर हं अज करकि लड़के, लड़श clo को क्या होगा है कुछ समझ में आईड की कुछ समझ में आईगा डाइड इस जनल्रेशन काइड संस्तीन रहा है अग kon कि आपको थाकुर अंकर मिले थे हैं कि सच्वा तुम सीरे सो मैं तो कब से चारा था कि पुनम जैसी लड़की बहु बन के इस घर में तुम फिकर मत करो थाकुर मेरे पुराने दूस्त है उनसे में कली बात करूंगा मैं तो यार उन पुरानी ध्रियन उसी बातों को मांगता रहें कि लड़की वाले हैं तो चल को लड़की वालों क्या और क्यों जैसे रिश्टे का खेला है मैं विह उस्किनी बात करने आज़े अब बोल तुम क्या गया अरे इसमें बोलना क्या है तुम इतनी जूर चैना बा पुनम, ममी, कह सच है कि आप लोग मेरी शादी विनोट के साथ कर रहे हैं, हाँ, तेरे डैडी में तो बात पक्के भी कर दी, मुझसे पूछे बगए, शादी तो एक मेरी दिन हो नहीं है, इसमें पूछने के क्या बात है, मेरी शादी वही होगी, जहां मैं चाहूं ममी, मेर कौन है वो, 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 कोई बराजमी तो नहीं है, एक मामूली तीदा साथा सा लड़का है, पर ममी, है बहुत अच्छा, क्या नाम है उसका, कहा रहता है, यही, मेरा मतलब है, इसी खेर में रहता है, अरे बता तो कही, वो है कौन, ममी, वो, तेरी खुशी नहीं हमारी खु मैं तरी रैडी से कहे कर, वहीं बात करवा दूगी, लेकिन कुछ तो बता, उसके माबाप कौन है, उसका घराना क्या है, घराना, ममा, ममी, वो, अरे डर्टी क्यों है, बोलना, ममी, वो, वो लड़का चंदर है, पागल अपर ये क्या, हाफ को रोकी बेटी, एक नौकर के बेटे से नहीं जाई जा सकती, असक तेरे जाडी ने ये बात सुन दी, तो तुम दलों को गली मार देंगी, ममी, जानती नहीं, समाज में हर आदमी की अपने एक जगा होती है, और आदमी सिर्फ अपनी जगा पे ही अच्छा लगता है, अब कभी ये बात ना कहना, और न क अबी सोचना, पर में जो कुछ हो रहा है, तुम्हें मालूम है, फिर तुम्हें क्या सुझा है, आज पहली बार, मुझे अपनी हैसियत का अंदाता हो रहा है, कि तुम्हारे मकावले में, मत कितने चोटा हूँ, मेरे सवाल का ये जवाब नहीं है, अब ही वो जमाना नहीं आया, फिन्टू, कि थो प्यार करने वालों के बीच में, समाज और खानदान की कोई दिवार ना हो, जिन्दगी हैं हमारी है, इनकी तैसले भी हम करेंगे, चंदर, समाज और खानदान की बात यहाँ है नहीं बुनों, यह नहीं हो सकता क्यूं नहीं हो सकता इसलिए नहीं हो सकता कि हमने प्यार किया है और प्यार कोई जुर्म नहीं, कोई पाप नहीं फिर हम क्यूं भागें क्यूंकि मैं तुम्हारे साथ जीना चाहती हूं उस दीने से क्या फाइदा कि जिन्दवी भर ये ख्याल हमारा पीछा करता रहे कि ठाकुर्स सहाब ने इस बर्दानी के जहर को कैसे पिया होगा कैसे बर्दास्ट किया होगा क्योंकि लाडली बेटी इतन नौकर के बेटी के साथ भागते तो तुम ये क्यों नहीं कहते कि मिस्टे जादा तुम्हें डैडी की इज़त से प्यार है मेरी बात समझ दें कोशिश करो कुना हमारे यहां एक रवायत है जिस पेल का आस रगिया हो उस पेल को नहीं काटते मैं ठाकुर्स सहाब के आहसानों का बल्दा यह नहीं देना चाहता जो तुम चाहते हो मैं आज जो कुछ की हूँ ठाकुर्स सहाब की मेरबानियों की वज़े से तुहूं पर ना तुम्हारे घोड़ों के आस्तवल में एक लड़का बढ़कर जबान हुआ हो था और तुम्हें पता भी नहीं चलिदा ठीक है तुम उनके ऐसानों की कीमत चुकाओ मैं अपनी प्यार की कीमत पहीं चुकाऊंगी जाम शुरू हुआ था पूरा खुम्हे 시청 कर दो बाला की और भॉठो खॉधो टो दो दो बाला कि अ कर दो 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 कर दोको कि आए पत्रूद तुम्हें सविआ तुम्हें दो थे तष्ते करने दो सकाहा साय समझ जुआ का मतलっぱ भी मालुम है स्वला। सवाच करें पर अ कंबो फोने का नाम भी जान तो रास को निकलता है तुनों अब हमारा चान भी चुदाई थी रात निकलेगा और इसकी चांगी में हमारे दिलों का कोना कोना से पंगा उठेगा अरे पगली साथी तुब बदन के बिलाब का नाम है दिलों का मिलाब इसे कहीं बड़ी चीज़ है तुनो वादा खरो तुम जड़ी की बात मानोगे मेरे लिए चान दे सकती हो बचान में दे सकते हैं इन आखों को तुम्हारे सब में देखनी से कैसे रोती है इन आखों को मैं अच्छी तरह से जानता हूं पुनो यह शरीफ लगती की आँखे हैं किसी और के खरचा कर आखों किसी दो भीछ भीण हो बाखना, इसे मेरे सब्ने देना चोड़ेंगी वचन दो उच्छान में भीशे से डर लग रहा है चेंदर इसे अपनी बाहूं बेलो इसे जोर से कि मेरे संसरी लगी तब शाय्द में भीचन देते कूश कि लागि लग जाए लोगो लगाई नहीं जाए रे ये अगन लग जाए तो बुझाई नहीं जाए रे लग लग जाए लोगो लगाई नहीं जाए रे ये अगन लग जाए तो बुझाई नहीं जाए रे जब ये बच्पन कहीं दूर जाने हैं रुच्यवानी की ये पात आने लगे दिल की धड़कन नए गीत गाने लगे सांस नगमे नए गुन गुनाने लगे बिन्थिये ये पदम नगम जाने लगे फिर किसी दिन कहीं आख ऐसे लड़े आख ऐसे लड़े ताख दिले उड़े जब मिले दिल जावा तो शुरूदा सिदा जो दिवाने बने जिसम दो एक जाव जो मिले दिल तो मिलके जुदा होगा ये महमबत दिला से मिटाई नहीं जाए रे ये अगन लग जाए तो मुझाई नहीं जाए रे ये जाए रे प्यार के रंग से फिर हसी हो जहां फूलों की हो जमी तारों का आत्मा हो शराबी हवा हो बुला भी घटा मुस्कुराए नजर ददमगाए आदा हर कदम पे खुशी हर कदम पे नशा आते आते कभी आये पिर ये घड़ी जिन्दगी से जुड़े जिन्दगी की करी प्रीथ दुलहन बने लाल जोडा कजे प्यार दूला बने तर पे तहरा बने हाथ महंदी रखे और पिया थाम ले जोड़ी बन जाए लोगो बनाई नहीं जाए रे ये अगन लग जाए तो बुझाई नहीं जाए रे बने जाए तो पर हमेशा यहां ऐसा होता नहीं सुनते आए हैं जो वैसा होता नहीं पिश्की की राह में बारहा ये हुआ पिश्की की ये दुआ बन गई बद्धुआ यार बिच्डा गही यार मारा गया यार बिच्डे जहां देखे तनहाईया दिल के लिपसी हुई चलती परचाईया फिर तु लगने लगे जिस्म के संग जा आग ऐसी लगे चाए ऐसा धुआ बात हो जाए जल जल के दोनों जा बात हो जाए जल जल के दोनों जाए दिल के बश्टी लुटे तो बताई नहीं जाए रे ये अगन लग जाए तो बुझाई नहीं जाए रे बिल्या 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 बुझाई नहीं जाए रे ये अगन लग जाए तो बुझाई नहीं जाए रे कैंके लाए वी जाए रे अवन लाए रे कर दो दो खेए बुमोर की लिएए कर दो बुमोर कांण जो दंभाचित शंकरप्रभृत देवे इस्राब बंदितार जामां पाथ सन्या का हाथ अपने हाथ में लीजिए मंगलम भगवान विश्लू मंगलम गर्वंत जंगं कुंदोरी कांटम या कुंदोरी कादर आया सुवस्ता बिदाया बिना बर्दन मंदित कराया जो दंभा जिट संकरप्रभृत देवे डाबंदितार आमांतार्र ओं भूं सावं पते विख्राओं गुंगवा मेउमं गलम भगवान विश्लू कुंदोरी कांट्रि अजा क लिल्या लगण आधा इट है? लोग घा इे ग्रा इड में एकर अजा उप्लिड़का जुर्ये एकर und उप लेंग कर दो को हैं और भॉर्ष गलाओंग। जए लोलाओंग। लॉर्ष। लॉर्ष गलाओंग। अपर्भा लॉता हैं कुछ पता चला? कुछ पता नहीं चला सब चुप चाप हैं डॉक्टर किसी को मिलने नहीं थे आज तेस रहते में तो कुछ खा ले बिता शायद आज मिलने ले मैं देखकर आता हूँ मुझे क्या मालूम था कि शादी की गड़ी मेरी बेटी की जान की दुस्मन बन जाएगी जो हुआ उसे बुझ जाएगी सब सब्सक्राइगी लो डाक्सा भी आज़े जान का खत्रा तो तल गया क्या हम उसे देख सकते हैं डॉक्टर सर्थ क्यो नहीं मगर कुछ देर के लिए आईए आईए क्यों खर में जाएगी क्यों जाएगी झाएगी आईए सकते हैं क्यों पुआ जाएगी कर दो डवर माला या वर में एंग कर दो एज लिए दो कर दो एक दो एगिभा नहगे, जो ए अब का माला, यहा व्या पना पुलम बेटी पेडी पुलम दक्तर साथ कह रहे थे जान का खत्रा टल गया बेटी जान का खत्रा ही क्या सब कुछ होता है मैं पुलम कि जरूरी काम से किया होगा इसमें कुछ बगली सी नजाएं थागुर साथ या आपको वहम मैं अपने बेटे को अच्छी तरह जानता हूं वह मेरी मर्दी के खिलाब सोच भी नहीं सकता बिटिया की चान बच गई है कुछ दिन में ठीक हो जाई बस आप शादी का मुरत दिखनवाईए कि इसके शादी अब मैं पुलम के साथ हरके शादी नहीं करूँगा मैं ठीक कर रहा हूँ डैड मैं उस जले हुए चेहरे वाली लड़की के साथ अपनी जिल्द की बरबाद नहीं कर तकता है राम्याथ कैसी दोस्ते के दंबरते थे यह यह तुमारी जबान तुमारा बेटा रंग बदले और तुमारा बात जब कहना चाहते हैं मुझे जबानी यादा ठाकुर साहिब जबान की किमत जान देने की परंपरा मैं सब समझता हूँ जबान पर तो जान मैं भी देशता हूँ लेकिन उस बत सूरत लड़की के लिए नहीं विलोट यह शादी होगी हाँ डैड शादी तो जरूर होगी लेकिन मेरी नहीं यह भगवान अब मेरी बच्ची का क्या होगा उस राज के हाथ से के बास से तो वह यह कुछ कर रहे गई अब यह सुनेगी तो भगवान न करें ठाकुरों में सबान से ज़्यादा सूरत कब से देखी जाने लगी जब से ठाक और रोने लगें कौन जालों अपने यह आँसे और शुक्रक और भगवान का कि हम अपनी बेटी को सूरत देखने वालों के हाँ बयाने से बच्च के यह क्या हालत बढ़ा रखे तुने अपने बालों की मैंने सुन लिया है ममी क्या सुन लिया वहीं जो तुम से कहा नहीं जा रहा है कि विनोड में शादी करने से इंकार कर दिया है इसमें रोनी की तो कोई बात नहीं है ममी शादी में सूरग तो देखी जाती है न और मेरी सूरग तो ऐसी हो गई है जिनमें से खुटी नहीं देखी जाती कैसी आग लगी है दुनिया को अब बड़े लोग भी छोटे हो गए है क्या लमा विनोद ने पुनम के साथ शादी करने से इंकार कर दिया है क्या नाई तुम क्या समुझते हो कि मैं पुनम से प्यार करता हूँ इसलिए उससे शादी करना चाहता था नाई मैं तो सिर्फ उससे बदला लेने के लिए शादी कर रहा था और वैसे भी शादी के बज़स की जिन्द की खराब होने वाली थी शादी से पहले हो गई मेरा काम बुरा हो गया इतना तुम आलूम था कि तुम्हें करे हुए शक्स हो लेकिन इतने नीच हो इसका अंदादा नहीं था संदर अब भूम सिर्फ तुम्हारे लाइक रह गई है गोएड पुनम किसके लाइक है और किसके लाइक नहीं यह तुम्हें नहीं घ्यानता लेकिन इतना जरूर जानता हूं कि तुम कभी पुनम के लाइक नहीं थे अब तुपड फैलो हाँ क्या वादे चंदर पुनम के शादी के बारे में जो कुछ सुना है क्या वो सच अठाक उर्थाग हाँ सच तो फिर सच्रियों में तो फिर नहीं होता चंदर पहले तुम लड़कियों को पैदा होते ही मार डालते है वहीं सोच रहा हूँ ठाक उर्थाब और क्या करूँ बाजार से नहीं तुसके लिए को निया चेरा खरी सकता हूँ और नहीं कोई वर्थाब ठाक उर्थाब मुझे तो आपकी महर्वानियों ने पहले से इसले तरखा है तीरा चाहे कितना भी दावदार है लेकिन पीतल के इंगूठी में नहीं लगता ये बाज सोचने की हमत कैसे हूँ तुम है हमारी मेर्वानी को गलब मत हमें नहीं अपने जान पर खेल कर अगर तुमने पुनम की जान ना बचाई होती तो आज की रात तुम्हारी जिंदगी की आखरी रात होती नमक हराम मैं अपने प्यार पर शर्मिंदा नहीं नहीं फिर भी आपसे प्षमा चाहता हूँ मैं कुछ भी हो सकता हूँ लेकिन नमक हराम नहीं जुखता ये अपनी क्या स्था आखिर आपको कब समझाएची क्या आपको माली है ये पुनम्दी यही चाहती है पुलम अगर कुए में कूच जाना चाहिए इसना मतलब हमां फुकूद देंगे वो ते इसके साथ ठाग जानी जुखता है वो नम चंदर के साथ धाग जाना चाहती थी हाँ और उसीने ये कहकर मना किया था कि वो आपके साथ नमक हरामी में ही बज़ता ये बात मैंने अपने काने की से लिए अगवान के लिए अपनी बेटी के खुश्यों को अपने खांदान और दौलक की तराज़ने मत दो लिए पके भविशे का तो कुश्याल कीजिए पुनम बेटी तेरे डैडी राजी हो गय है मुझे कोली मामने पर कैसी बाते कर रही है तेरे डैडी तेरी और चंदर की शादी के लिए राजी हो गय है बेटी हम तो चंदर के पाउं ठोकर चिये तो भी कम है परना उस मनूस रात के पाद खैर तू भूल जाएं सब बातों को अब तो तू अपनी और चंदर के पारे में ही सोई पुना तुम यहांसे जाओ चंदर एक बार देखो तो था यह नहीं तुम देखोगे तो नफरत करने लागों ऒूएं मुझ्से एले चेहरे पर मेरे बलकिसमे एक आनि लिखी हे आई हमा देखी के लुखरत होने लगती है अपने अप से तक महभत है इक अपने अपसे महभत तो मैं करता हू TOP से ये वो होट हैं। प्धैने में अप्धाना चाहता हूं। मैं तौरिश्टो आखे हैं.. कि शत्याव है। ये वो निशान है.. कि जो प्यार का चराख बनकर.. मेरे सिम्रें शिन्मे की चथ मका देंगे। मैंने तुम्हारी 아주 big-jes तुम्हारी छ मारी चाहा.. तुम्हें चाहा है पुलूम वक्त बुजरने पर होटों का शहद भी सूख जाता है आँखें भी अपना जादू भूल जाते हैं तो क्या प्यार करने वाले अपना प्यार टम करते हैं प्यार का जिसम से कोई तालोक नहीं है पगली है स्री भजवां ऐसे संदर लड़के के भागे में ये चल मुझी लड़की चारदा गहन उने शादी से सुरुख पैसे के लिए हो रही है ये लड़का कुई का पला हुआ है भातिर आपको जब कोई और भर नहीं मिला उन्होंने अपनी लड़की इसी की सर मड़ दी लेकि इस लड़की को भी शहर नहीं है ऐसे संदर लड़के का जीवन करा करते पुना कमी पुना तुम्हारी बात मेरी समझ में आई पुना मेरे बार बार पुकारने पर तुम्हें रुकी इसलिए मुझे यहां तक आना पड़ा क्यों आना पड़ा वही बात बार बार सुनने का तुम्हें इतना शौक क्यों है चेहरा जल जाने का यह मतलब नहीं कि मैं अपने किसी नौकर के बेटे से शादी करनू यह बात तुम्हें आज ही क्यों याद आए कि मैं तुम्हारे किसी नौकर के बेटा हूँ कुछ दिन पहले तो तुम मेरे साथ भाग जाना जाते ही और तुम इस मजाख को हखीकत समझे और क्या वो तमाम सबने में मजाख ही थे क्यों हमें साथ साथ देखे थे वो हमारी आँखों का धोखा था और तुम जा सकते हूँ में यह तुम्हारे आजाने की गलती माफ़ करती क्या पागल होगी यो जिन्दिगी के बच्चों का खेल है मां से जिन्दिगी के साथ खिरवार करने की इजास बिलकुल नहीं दूँगा मैं नाई विनोग के साथ शादी के लिए उससे पूछा था और नाई चंदर के बारे मुझ से स्था ले रहा हूँ उसकी शादी होगी तो चंदर के साथ होगी का चंदर जंदर जंदर थाकुर साहब पता नहीं थाकुर साहब वो कहीं चला गया है चला गया कहा चला गया पता नहीं बस यह चिठी छोड़ गया ओ माई गाड तुछ अपनी जंदी पर तो इख्तियार है लेकिन चंदर की जंदी बरबाच करने का तुझे कोई हक नहीं था क्या हुआ है चंदर को ओ चला गया चला गया कहा चला गया भगवान ही जाने तुने ये तो सोचा होता कि उसके भी माबाप है उनपर क्लाब बीजेगी यह अपने डैडी से पर पुठा होता है तुझी तरह जानती है कि तेरे डैडी ने कितने बड़े बड़े डॉक्टरों को दिखाया थोड़े जिन्हें में तेरा उप्रेशन हो जाएगा तो बिल्कु ठीक हो जाएगी जिद्धा लग लग जाए लोग लगाई नहीं जाए रे ये अगन लग जाए तो बुझाई नहीं जाए रे अरे वह आकल अंदर बाश्चा क्या जादू है तुम्हारी आवाज में चलती ही जीद्ध के भाईय रुख जाते हैं और मुझे डिदार के लिए ही आना पड़ता है अरे चंदर तुम यहां क्या कर रहा हूँ इसे जानते हूँ अब आश्या बड़ी अच्छी तुम यह अपना चंदर है तो फिर इसे अपने साथ ले जाओ और इसे हुआ क्या है वह ही जो हमेशा से वोता आ रहा है दिल और तॉलब के टक्राव में तूरता तो दिली है ना सोनी चान्जी की सिरियां चड़ गई और महिवाल समाज के तूफानी चनाब में अकेला रह गया अब या तो ये मेरी तरह विवानों के खाक चानता फिरेगा या फिर फिर? फिर क्या वाश्या? ये मर चाहेगा चंदर आओ मेरे सर्थ कहा? तुम्हारे परस जाने के लिए को और जग रहे? तो फिर पूछ को रहे हो, चलो आओ, उतो आओ बर कुझारे देखो, ये रहा हमारा स्वल और वो रहा हमारा कोरम हम कल तुम्हें सक्कुछ दिख लाएंगे, अभी तुम्हें थोड़े देर के लिए आराम कर लो, आओ, ग्राइबर, सावान उतारो, आओ दैड दैड मुझे आपसे कुछ कहना है तुम्हें मुझे मालूम, तुम्हें मुझे क्या के लाएंगे, लेकिन मुझे भी तुम्हें तुमसे कुछ कहना है अब मेरे पाश तुम्हें देने के लिए पैशा बेश जितनी दौलत तुम्हारे हाथों लुटा सकता था लुटा चुका मैंने तुम्हारे लिए कभी न खतम होने या ले खादाने का दर्वा लगा जिसे तुमने अपने हाथों में गा ओ डाग आप फिर पूनम की बात ले बैठे हैं हाँ मैं फिर पूनम की बात लेकिन जिसे तुम पूनम की बात समझ रहे हो वह दरसल में पूनम के बाप की दौनब की बात है पूनम किसी लड़की का नाम नहीं है, जिसकी शगल देखके तुम बिदर करें, पूनम नाम है, नोटों की बेशमार गड्डियों का, नोट फट चाहिए, या उसमें डाग लग चाहिए, तो सीकी वक्त कम नहीं हो जाते हैं, तुम जो ये भई खाते देख रहे हो, ये भई मैंने, हमारी इज़त की चिता है, मैंने एक बड़ा खेल शिला है, हार जिर, आज से तुम्हें कोई पक्टमेन नहीं मिलेगी, अपने खर्चे के लिए या तो कोई नौफरी करो, या सारक में हीक मांगो, या फिर, या फिर क्या, तूनम, तूनम, नमस्ते जी, नमस्ते जी, वो तो हास्पिटल में है, हास्पिटल में, क्यों, उनके चेहरे का आपरेशन होने वाला है, चेहरे का आपरेशन, जी हाँ, अपने के लोगारा, तूनम, मैं आप से माफिय मांगना चाहता हूं, तो तूनम मालूम हो गया है, ये पुनम के सेरा, प्लास्टिक सरजीशी ठीक हो जाएगा, ये तो बड़े उछी बात है, अंकर, पर आप यरखीन मानिया, ये बात मैं पहली मर्तबा सुन रहा हूँ तो फिर ये एकदम माफी मांगने ख्याल कहां से आ गया है मैं जानता हूँ अंकल आप मेरी बात को जूट मानेंगे लेकिन सच बात ये है कि उस दिन के आज तक मैं नीन बास सो नहीं सका मैं आज पुनम का हाथ मांगनें नहीं हाया मैं तो सिर्फ आप से माफी मांगना आया ताकि मैं मैं मून बस लो सकूँ अंकल मैंने तुम्हें माफ कर भी दिया तो भी क्या होगा शादी तो पुनम चंदर के सा तनीं करें पर मैंने तो सुना कि चंदर ना पता, अंकर? हाँ, पुलम की खुशी के लिए मैं से तलाज करूँगा, कही न कहीं से ढूनने जादेंगा, पर्स की जे चंदर फेजी ने मिला तो? तो भी फैसला पुलम के हाप में, क्योंकि मैं एक बार फैसला करके परसाच होता हूँ, बसके मैंने तो यह चाहा था, कि पुलम की शाजी तुम्हारे साथ हो, मगर बस करूँ अंकल बस, मैं यही सुना थाता था, आगे मैं जानो मेरी तक्ति, लेकिन हो सके तो मुझे माफ रुका देगा वाँ भई वाँ, तुम यहाँ आराम फर्मा रहे हो, और नीके मैमान तुमसे मिलने के लिए बेकरार हो रहे हैं, तुम्हारे जल्दी तैयार हो जाओ, तैयार होने का जीनी चाहरा से, आरे स्थर गया तेल लेने, सुनो, मैं तुमसे बात पूछा हूँ, जी समझ गया, वही पुरानी हजारों साल पहले वाली कहानी, शिकस्ता शीशा दिल की भला सजा क्या है, पर यह दिल किसी ने अपनी तौलत के पत्थर से तुढ़ा है, आम सॉरी मैं बाई, देखो, अगर यही बात है, तो तुम अपनी जिंदगी को बरबात करते हो, भई हम त करते हैं, कि दिलों के बीच में जो डॉलत लाए, उसे तो पहली फुरसत में भुला देना चाहिए, उसकी यादों से कभी फुरसत मिले, तो समराने की कोज़े से जरू करूँगा सार, तो उसकी यादों से हम फुरसत दिलवा देंगे तुमें, आउ, इसी तरह चले हो, हाँ, हमारा कैवलरी का करनल कहा तरता था, विस्ोकी यादता शुरू करो, अगर METE MAGA मुझे यह मालूम है, कि Δshove अ गितने धर्म है न, उसह ट कहते हैं, खाना जादा नहीं, पीना जादा नहीं, और यह द slowing Полखり को, आज तो बहुत बहुत बरादा देते, कहीं विस्की य प्रवारी हो जाती है और आदमी लेकिन एक दो प्रेक्स क्या होता जो जो नहीं जाओंगा अलो है मैं तो भूल जाता हूँ इतना जल्दी नहीं पीना चाहिए उमर ख्याम कह गए है गर बाद खुरे बाखिरद मन्दा कुन अगर पीना है तो अकलमन्द आदमियों के साथ प्यो यहासीन लड़कें की सहुवत में प्यो बिस्यार मकुल जादा मत प्यो जूद मकुन जल्दी मत प्यो लेकिन में तुमने ओगbok कर दिया है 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 हैंी को यह है आपके मिस्टियास गेशests वही आपके एद मेल माँ कंप यार यह मिस्टर सिंह थे मेरे शाहमल अंकल मेरे हैं यह व्ल सृत है इन अरतल सबस्टी में बएस केन सब करो मैं एक द्रिंग बनाता हूँ आप से मिलकर बड़ी खुशी हुई छोड़ो यार, ये परमालिटी में के बिलकुल पसंद नहीं ना जानना पेचान, बड़ी खुशी हुई तुमारा नाम क्या है? आप मा, आम चंदर ओहो, और चल्फ कॉंपिडेंस, चंदर ना मैं में कुछ कमी रहे, नशिस्त यू जमी रहे लेगा, रिना, इस चंदर है ना, जबर दफ और साइड है और मैं ये इंट्रोडेशन से जबरापा हूँ मैं तुमी चाई ले ले ले, इसका कमान यार, आम ना तन मानी चिसम कमा, ये नो मैं तरह से लेक्पी चुका हूँ कमान यार, आम अदर वन भावो, फंटास्टिक सनासाब कह रहे थे कि भूलने में मदद करती है किसे बुलाना चाहते हैं आप कमान यार, बता होना, किसे बुलाना चाहते हो अगे में यार विं करती है कमान यार, आम यार, आम यार आम यार, आम यार आ जरा मेरे हम नहीं थाम ले मुझे थाम ले जिंद गीते बाग कर आया हूं मैं मुझे थाम ले मुझे थाम ले आ जरा मेरे हम नहीं थाम ले मुझे थाम ले आ जरा अपनी हसी से खुद मैं परेशान हूं जिसकी मन दिल नहीं ऐसा इनसान हूं अपनी हसी से खुद मैं परेशान हूं जिसकी मन दिल नहीं ऐसा इनसान हूं मैं कहां था कहां थे कहां आ गया क्या से क्या हो गया मैं भी हैरान हूं आ जरा तेरे हम नहीं थाम ले मुझे थाम ले आ जरा बुझ गया भी तो क्या अपने दिल का दिया अब न रोएंगे हम लोशनी के लिए कुछ गया भी तो क्या अपने दिल का दिया अब न रोएंगे हम रोशनी के लिए दिल का कीटा जो जूटा तो गम क्यों करें दर्द का भी है बस जिंजगी के लिए आ जरा मेरे हम न की थाम ले मुझे थाम ले आ जरा जरा मेरे बस जरा मेरे का लिए राते आती रही राते चाती रही राते आती रही राते जाती रही राते आती रही राते जाती रही अपने अपने नजीबों की बातें ये जो मिला हमको उसका बहुत शुक्रिया आजरा मेरे हम नकी साम ले मुझे साम ले जिन्दगी से बाग कर आया हो मैं मुझे साम ले आजरा हलो चंदर हलो तुम बहुत गजब का गाती हैं अगर ये लाज़ी ड्रॉंकर वारी ना सिख जाओ दें हमारे घोड़े कैसे लगे? वड़फल अनिमालिक है आनिमल? अंकल के सामने मत कहना उनके लिए तो ये सामने मेंबर्स हैं अंकल भी बहुत अजीब आदमी हैं है न? तुमने मेरे खिलाब इस चेकान भरने का सिल्षण स्मूख कर ही दिया ना ओ आंकल जैसे आपको मेरे कहने ना कहने की बड़ी परवा करी ओ परवा करने दगे तो मुसीबा डबल हो जाएगी देखो चंदर यह है है हमारे वेटरनी सर्जेंट डाक्टर शुकला अलो, हाड़ुजू आपको जाएगी डाक्टर शुकला को सफ़े दे के पास ले जाओ ना राइट सर बाई चंदर बाई बाद चले लेगे बाद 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 बोलते ने अच्छा ते अंदर यह बतलाओ तुम्हे हमारे एस्टेबिश्मेंट कैसा लगा फर्स क्लास आहाँ नौट फर्स क्लास सेकंड क्लास भी बरखुर्दा इस एस्टेबिश्मेंट को फर्स क्लास बनाने के लिए किसी फर्स क्लास आदमी की ज़रूरत है अगर वो आफ़र भी स्टेंट करता है तो मैं हाजी देंट करता है माई बॉइ आफ़र स्टेंट तो नो तुम यहां के काम में इतना उलज जाओगे कि तुमें कुछ और सोचने का मौका ही नहीं देगा बिन खुल नहीं देगा अंडरस्टेंट वेरी कुछ इंप्रोविन वेरी वेल शाबाश भाई बहुत बादुलर क्यो थैंक यू डॉक्टर कैसे बिटे चंदर का कुछ पता चड़ा नहीं आभी कुछ पता निचड़ा तेडी ठीके न करो बिटे हम असे रूणने की पूल कुछिश करेंगे कितने संदर फूल हैं किसने वेज़ें नाम नहीं बताया जरूर संदर में वेज़े होंगे मुझसे खपा है ना मिलने भी नहीं आया उसके सिवा और कम भी तकता है करेंगे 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 ओन्हे तुम ने तु कमाल कर दिया, चंदर? जिस घोड़े को अंकल न इतने सालों से सिदा ने किया, एक दिन में सिदा कर दिया अंकल, ब्रेवो, ब्रेवो, माई बएभाई बाई, बई बॉड, बई बॉड, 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 बइच पहां, हाह् इस दिस चंदर, जिन्दे की सिर्फ सोचना है नहीं है तो क्या है? मैं बताती हूँ, चलो कहाँ? अरे यार, तुम सवाल बहुत करते हो, जब आप किसी का भी नहीं देते, चलो तो सही लेकन कहाँ? अरे तुम चलो ना कहाँ? किसी जमाई तन, किसी जमाई तन, कैसे में हपच बना हम? हमकी जवा है सनम, दिल की जवा है सनम कैसे महापत ना आदे लिया हमकी जवा है सनम दिल की जवा है सनम कैसे महापत ना आदे में दूब रहता जब बादे लिया जवा दिल कैसे जर और अदे लिया हमकी जवा है सनम कैसे महापत ना आदे कैसे महापत ना आदे कैसे महापत ना आदे कैसे महापत ना आदे दिल पे हमारे तेरी कैसे नयद नहां होगी यार हमकी जवा है सनम दिल जवा है सनम कैसे महबत नहां होगी महबत की बात में कुछ दम नहीं है महबत स्यामत से कुछ कम नहीं है मुसिया नहीं है कोई तर गदर का मुसिया नहीं है मुसिया नहीं है मुसिया नहीं है तो है यार गंक लगा और दिर मुझे दिल के वो फिर दिल पे चर्नम ऐसी कोया मतमुला गेरी आरब हम्झी जवा है सर्नम अजी जवा है सर्नम कैसे महपत ना आगी मुहपत है जोका दगास नाई वफा का सिला है यहां बेववाई यहां पूजे तो हम सनम बत रूके रिबादत मुहपत के राच आए आना बेवा है सर्नम आ मेरे दिल में करदी इसे शिकायत ना आगी यह लियार हम्झी जवा है सर्नम दिल जवा है सर्नम कैसे महोकत ना आगी ओ मेहें दूब रेता जब सामने हो जवा दिल से कैसरे कैसे महोकत ना आगी ओ हम्झी जवा है सर्नम दिल जवा है सर्नम कैसे महोकत ना आगी कैसे महा दिल जवा है हमझी ओम कैसे महा है कैसे महा दिल जवा है कैसे महाँ देदिग कि अनिका तरफ दूब पहले चेवी अच्छा बना तो मगए अपनी पीजा सुमें लेता तो मुस्कुराटूं में लेता हूं अच्छा मैं ठाकुछा वगरा को बिलापना तो अरे भई फूल भी आ गया तो अज पूल वाला भी आ गया अरे भई वो तुम्हें देखने आ रहा है तुम्हारे कप्रों को नहीं यह फूल तुम बेजा करते थे क्यों? किसलिए? तुमसे माफी मापने की हम्मत नहीं हो रही थी ना इसलिए फूलों को सेवारिश के लिए बेजता रहा मैं तो सिठ तुमसे माफी मापना चाहता था जबसे मैंने शादी से इंकार कर दिया है मैं पल बर सो नहीं सका तुम अगर माफ कर दुकी तो गुनाथ तुमने चंदर का किया है माफी भी तुम उसी से मांगो लेकिन चंदर है कहा ये तुमुझे भी नहीं बता मैं समझती थी इस सब फूल चंदर बेगा करता था लेकिन कर हम लोग घर वापिस टा रहे है मेरे अगू का कैसे पूछूंगी तु कर मैं भी घरा लता हो चंदर का बता करना है माई दियर ठाक ये ना पूछना कि मैं तुम्हें आज क्यों बतला रहा हूं लेकिन चंदर मेरे पास है मैंने उसे काम के चक्कर में ऐसा फसाया है कि उसे अपने बारे में सोचने का मौका ही नहीं मिलता वो धीरे धीरे अपनी उदाशी के खौल से बाहर आ रहा है लगता है कि थोड़े ही दिनों में जीने में भी उसका जील लगने लगेगा नमस्तर अंटी जी नमस्तर अंटी हाई पुनम हाव ही अंकल फाइन वरी फाइन ममी बिनोंत का याना मुझे बिलकुल पसंद नहीं है उसे कह रहे याने यार करें मैं सरे डैडी से कह दूँगी वो उसे मना कर दूँगी अरे कमाद हो गया चंदर का पादा चल गया कहा है पाद सिन्हा की पास चली डैडी हम वहाँ चलते हैं आज ही इसी वस नहीं बिटें तुर तु जानती हो वो किन हालाते में चोड़कर गया है ऐसा करता हूँ पहले मुझे खत लिखता हूँ फिर उसके वाज़ता हूँ में डैडी हट मैं कुछ लिखूंगी पर तुर किया था तुम्हारे साथ किसी बच्चिरए वाली लड़की को कैसे बरदाश करते थी चंदर मैंने अपने आपको तुम्हारे लाइक पनाने के लिए अस्पटाल में दिन या आफ्ते में महीनों काते हैं अब में तुम्हारे बाहों में आने के कावी होगा हैं ये तक्षीर भीज़ए हैं बताओ के मैं ज़्यूजर भी हैं अब में घर वापिस आग रही हैं तुम्हारा इंतजार करने हैं ये रहापका तोड़ा और रहा अज़़वा निके यार अरु बुदॉर्दॉर्टॉर्टॉर्ण। क्या है ? यह ! रम कम से पिने लगा अरु यह करा यार ? वह तरुपॉर्टॉर्ण। दू एक्स्टावाइश स्कॉच विस्किर आओ मेरे पास पैसे महीं है ? हम आया ? हम दुनिया को पिला ना था आज स्कॉच पीता है ? लड़के दांस करती है उससे अपने चंगरा ना उसने क्या फटागी पटागे रह राखे हुँ पटागे के साथ वह हुआ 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 मखल लाग की बात में कर रहा है इसको की बात कर रहा हूं जा तुमने चंदर को देखा था वह कुछ ता डिसको ए थी का मतभूभा सान मेरे राम हूरे रांपूर रामपूर हुख Jewel कर दो, हो डाई कर दो कि अधिया आज का दिन इसको दाना नहीं डालना कल तक ठीक हो जाएगा लेगा इसको स्टेवल में इसके को परमाईए अगुपता या अब मुझे कुछ घौड़े खरीदना थे इज़ा से गुज़ रहा था कोछ आप से बात करूं लेकिन उसके लिए तो आपको सिना साव या चंदर बाबु को मिलना पड़ेगा यह चंदर बाबु कौन है घौड़ों को वही ट्रेन करते हैं आइसी काम अलाकात हो सकते हैं वह रोज सुबाद साथ वज़े के करीड घौड़ों को रंदेने के लिए जाते हैं और उसके देमा थेंकिन बोड़ा खाली वापस आगया। चंदर कहा है। पता नहीं। सुनो अपने तलाम आदम से को उसकी तलाश करें। प्लीज गो गो। सिना साथ, नदी के पास एक जगा खून देखा गया। खून? लगता है बलाकी ने ठोकर खाई। चंदर साथ गिर गए। और शाइद नदी उन्हें बहा ले गई। नहीं। ऐसे नहीं है जड़ता। चंदर पुझे जोड़के नहीं जा सकता। पुनम, बिठे, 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 बिठे। तुम जरह से समालो, मैं डॉक्टर को पून करता हूँ। बिठे, होश्व बिठे बिठे, बिठे, बिठे! चंदर के बारे में सुनकर मुझे बहुत अफ्टोस हुआ। मेरा तु एक ही दोस्त था ऐसे दोस्त बार बार में मिलते हैं अंकल मुझे तो पुलू की फिकर खाय जा रही है ना जाने सड़की क्या होगा मेरे होते हो उसे कुछ नहीं होगा अंकल पता है जब मैंने शादी से इंकार कर दिया था तो चंदर मेरे पताया था उसने मुझे कहा था कि मैं मैं पुलूम से शादी करना हूँ मैं अपने दोस्त की आखरी आज़ू को जरूर पुरा करूँगा उंकल जरूर पुरा करूँगा पगा नहीं पुलूम की किसमें क्या लिख खाया हरब नहीं लगदा दिल मेरा हरब नहीं लगदा दिल मेरा यार बीना हा सारा जज़ है अंधीरा हर बाब नहीं लगदा दिल मेरा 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 हर बाद नगदाद मेरा कांख जो हाटे उड़ कर आती अदम से तेरे सहिना उठाटी वाले किन तुझ से तिछडी हुए से जैसे तिछडे दी तुसे बाती रो रखटे हैं सांद सविरा हर बाद नगदा दिल मेरा क्यार बिना चारा जब है धिरा हर बाद नगदा दिल मेरा हर बाद नगदा दिल मेरा हर बाम कर दो कर दो कर दो देखी गहावल को बख चुगाए आप किसके सिकर कर नहीं को भूबत में अब भी तुम्हें आराम की जुरूत है अंकर आप पुलम की चिखी चंदर को क्यों नहीं दे देते हैं? खत कहते हैं मुम्किन उस खत में कुछ उल्पी सीधी बात लुक्षी हो जिससे इसकी बिलपक बुरा असर पहुजाए नहीं बजिया इस वक्त इसे समभालना तुम्हारा काम है पुलम की चंदर की चंदर जिंदा है चंदर जिंदा है? हाँ यह कि जरक हाई है डैडी मुझे चंदर के पास लेचलो हाँ बेटे हम सब लोग चिलेंगे वो जिंदा मिल गया और ठाकुर साब कह रहे थे कि वह रायकाल में ही पुलम की चादी चंदर के साथ कर दे अब तुम खैली बलाओ पकाते रहो आडी तैयार हो जा तो मुझे भी बला ले डैड मेरी भी एक बात सुनते जाए अगर पुलम है तो सिर्फ मेरी है नहीं तो पुलम है यह नहीं आहा तब के धाले के बंढ़े आएंगे सरकार चले अंके चंदर कहा है चंदर लेवा मुआ ढ़लो आराम कर लो अंके बताना वो सामने गेस्ट्रूम है ना उसना अरे यहाभी चाह का वक्त हो गया आए ना चलो अफो प्लीज रीना बी गुट बॉस दॉक्टर में का है प्लीज अब तुम ठीक हो गया हूँ कम क्या है गोलियां खागे बस पेट खराप खरो खाओ तुम ठीक हो अब आप तुम ठीक हो और इसमें अब समझे मेरे ख़त का जवाब क्यों नहीं दिया उसमें उससे अब मेरी ज़रूरत नहीं है तुम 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 थे अब आप प्लीज रोब को यहाँ आप इसमें तुकरा चुकी हो उसका दिल तोड़ चुकी हो फिर क्यों आई हो यहां मैंने समझा वो अब भी मुझे प्यार करता है नहीं हो मैंने उस मुर्दे में जान डाली है उससे नई जिन्दगी देने की कोशिश की है प्यार दिया है उसे यार हाँ तुम्हारे पास चंदर की सिवा सब कुछ है और मेरे पास उसकी सिवा कुछ भी नहीं तुम्हारे पास प्रॉलत है उससे जाकर अपनी खुश्य कई और से क्योंने खरीड लेती है हमारे जिन्दगी क्यों मरबात करने आई हो चली जाओ यहां से चली जाओ पूनम क्या बात है चंदर मुझे लगा जैसे पूनम की जी से बात कर रही हो डोन बीजिली चंदर पूनम की आवाज यहां कहां के आ सकती है तुम लेड चाओ और सोनी कोशिश करो नहीं रेना मेरे काने इतना मला धोखा नहीं खा सकते तुम मैं सच कह रही है पूनम आ नहीं थी हाँ मैं सच कह रही है नहीं रेना जूट बोल रही है चंदर डोक्टर मरीसे मौत के बारे में जूट बोलते हैं रेना जिंदगी के बारे में नहीं पूनम यही है चंदर और वो तुम से ही मिलने के लिए आई हुई है लेकिन रीना नहीं चाहती कि तुम उससे मिलो हाँ, मैं नहीं चाहती कि तुम उससे मिलकर अपने दिल के जखम हरे करो मैं नहीं चाहती कि तुम उनी पेरों में जागी रो जो तुमें ठुकरा चुकी है और मैं ये भी नहीं चाहती कि तुम अपने नगरों से खुद गिर जाओ एकन मैं तो सिर्फ उसे एक नगर देखूंगा वो अभी और इस टेबल की तरफ गई है चंदर नहीं रीना आग उसे कोई नहीं रोख सकता हवा का दावन पकड़ने से क्या फायदा सबसे बड़ा डॉक्तर भी है और महरम भी उसके पास हल जखम का इलाज होता है और मैं वादा करता हूं पूरव कि कुछी दिनों में चंदर को बिलकुल भुला दोगा हट जो मेरे रास्टे से भूल जाओ उस किसी आरे को देखो ना तुमने तो कितनी कोशिश की कि उसे इस गंड़ी से मिकालो लेकिन वो एक इस गंड़ी मुगा पर चला आया और हाँ अब तो उसने एक नया जीवन साथी भी ढून लिया है चलो मेरे साथ बड़ी बेश्रम हो विनोग्स नफसा तक की जबान नहीं समझते नाम मैंने तुम्हारे बारे में कभी सोचा है और ना कभी सोचूंगी उने चंदर मुझी बुला रहा है तुम चाहे मुझे ना मिलो चंदर भी तुमको नहीं मिलेगा एक बार मेरी गोली से बच चुका है लेकिन इस बार नहीं बचेगा अस्तबल में पैदा हुआ है अस्तबल में मरदाएगा तुम यह अगर मेरे कहां ना माना मैं चंदर को जान समादा रुआ नी विनोग्स प्लीज आज मागर देख लो चंदर हम लोग इदर हाए नी विनोग्स हम दोना यहा है पुर्ण तुमरा चेरा बिल्कुल शीट हो गया हाँ चंदर मैंने हाँ इसको तकलीक तो बहुत हुई लेकर मेरे लिए इसने प्लास्टिक सहज़ी से अबना चेरा ठीक करा लिया तुम्हारी लिए अज़न में हम लोग एक नई जिंदगी शुरू करने से पहले तुम्हार आशीरवार लेना चाहते थे चंदर याद अज़न तुम्हें गिरगड़ा कर मुझसे कहा था कि मुझे पूलन तहीं शादी करनी होगी मैंने तुम्हारा कहा माल ज़ा आज हम लोग शादी कर रहे हैं मैं बहुत खुश हुआ जो कानी अधूरी थी अब पूरी हो जाएगी चंदर तुम्हें मेरा खट नहीं मिला हाँ उस खट में हम दोनों अपने शादी के बारे में सब कुछ लिख दिया था चंदर में अ चंदर अब तुम भी रिना से शादी करी लो कब तक ये जिन्दगी में अकेले रहो गए जालेंग अब तो तुम्हारी जिख पूरी हो गई न केरी जी की शादी की बात सबसे पहले तुम्हें मालमोने चाहिए ओके हो सकते तो शादी में जरूर आना बबाए चलो डालेंग चले जालेंग गाड़ी उस तरव नहीं गाड़ी उधर है तुम क्या समझते हो मैं तुम्हारे साथ जाओगी तुम क्या समझते हो कि तुम मेरे साथ नहीं जाओगी पिलकुल नहीं एक बार तुम्हें छोड़ने की गले दिक पाठी करूँगा अब जिंदगी भानने करूगा चलो मिरसाथ चलो मुझे, अंगर तुम्हें चंदर की जान बचाने के लिए चुपती, मुझे अपनी जान की परवा नहीं है लेकिन मुझे है, मैं अपनी होने वाली धरम बच्जे की जान खत्रे में कैसे डाल सकता हूँ चलो मिरसाथ चलो, चलो मुझे तुम क्या समझते थे, धुखा देकर निकल जाओगे तुम्हारी चाला की मंदरी समझ क्या थे नूट पूनम की जान बचाने के लिए खामोश रहा मौत के सामने मता चंदर अगर जिंदगी चाहते हो, तो मेरे रात जाचाओ जिंदगी चाहता हूँ, इसलिए नहीं होतुगा आज थेसला होकर रहे करेंगा ते लडाई कभी कॉलेज में शुरू हुई थी आज यहां खत्म होके हाँ, वो आज यहीं खत्म होगी लेकिन तुम्हारी मौत के सामने आज यहीं होगी अजगी चाहता हुई वो आज यहीं होगा यहीं होगी यहीं होगी यहीं होगी इसलिए तुम्हारी मौत के सामने कर दोंआ कि अजय की ए्यू्यादा जहीं है από जाल वोज वोग मनों जोग अवलाइब लुज बुज़ हैं, वोज बार्टाम जोग और भीज़ लुज़ रहां कि अजह चक्ष़ हैं, वोग आलाइब वोगोग। कर दो हम्धन कर दो एंधन कर दो कि ऑ्षूज कर दो जा हिर। कि घ्रिजब खरए करें ट्रिजब एक बाही है कि अब बाही है कि अब बाही है कि अार्टो अन्हार गुझ उन्हार्ट को यह रखना, में भुख अगा हैं, नि Northeast कर दो के, से कर दो कि असे खंभ दो कर दो कर दो हुआ cabin, तो vẫnुंग दूना की अजए नंब अमागो का कर? कर दो कर दो कर दो कर दो बनाई नहीं जाए रे ये अगन लग जाए तो बुझाई नहीं जाए रे लागी लागी जाए लोगो तो लगाई